नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। cgpsc एक बार फिर 10 साल बाद इन पदों पर करने वाली है भर्ती। एक से भी अधिक पदों पर की जाएगी भर्ती। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी, कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, कौन इसके लिए एलिजिबल है, परीक्षा की पद्धति क्या रहेगी, चयन की प्रक्रिया क्या रहेगा, उम्र, सैलरी, एग्जाम टोटल मार्क, कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, कितने नंबर के रहेंगे, पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। साथ ही साथ सिलेबस की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंतर्गत मिलने वाली है। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहे और यदि आप नए हैं, इसी प्रकार के नए नए जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, ये आपकी इच्छा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के यह महत्वपूर्ण वीडियो। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग cgpsc रायपुर द्वारा 27/11/2013 में भर्ती निकाला गया था, 10 साल पहले। तो अब 10 साल बाद भर्ती होने वाला है। किस पर भर्ती होने वाला है, कौन सी पदों पर, तो वे पद है सहायक विकासखंड शिक्षा अधिकारी। तो यह जानकारी जो है दोस्तों, जो जो योग्यता है, जो सिलेबस तो चेंज नहीं होने वाला है, सब वही रहता है लगभग। तो इसी के आधार पर मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। पहले देखिए, दो सौ अड़सठ पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। इस बार एक सौ अंठानवे ज़्यादा भी हो सकता है। और पद का विवरण इस प्रकार से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सहायक विकासखंड शिक्षा अधिकारी सेवा का श्रेणी रहता है राजपत्रित द्वितीय श्रेणी का। और वेतनमान की बात की जाए तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये इनके लिए वेतन रहेंगे तिरालीस सौ ग्रेड पेमेंट इसका वेतन रहता है। और आवश्यक शैक्षणिक अर्हताएं की बात की जाए तो इसके लिए आवश्यक शैक्षणिक अर्हताएं रखा गया है किसी भी विषय में स्नातकोत्तर उपाधि, तो कोई भी जो मास्टर डिग्री करके रखे हैं वे इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद देखिए, छत्तीसगढ़ शासन के स्थायी अस्थायी वर्क चार्ज अकाउंटेंसी पेड कर्मचारी तथा छत्तीसगढ़ राज्य के निगमों मंडलों के कर्मचारी के संबंध में उच्चतम आयु सीमा अड़तीस वर्ष रहेगी। तो इस प्रकार से निर्धारित आयु सीमा की बात की जाए तो मिनिमम इक्कीस वर्ष और अधिकतम चालीस तो से नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से ये जो कैंडिडेट को छूट मिलता है, इस प्रकार से अधिकतम आयु सीमा पैंतालीस वर्ष से ज़्यादा नहीं हो सकती। तो आयु की गणना जब भर्ती विज्ञापन निकलता है उसी से गणना किया जाता है। तो जब नोटिफिकेशन आएगा तो और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, आप अभी से अपना तैयारी जारी रखें, क्योंकि नोटिफ जैसे ही आरक्षण मुद्दा ख़त्म होता है तो जो है वैकेंसी आना स्टार्ट हो जाएगा। चयन की प्रक्रिया देखिए, विज्ञापित पद पर चयन के लिए निर्धारित आवश्यक शैक्षणिक अर्हता योग्यता न्यूनतम है और इन योग्यताओं के से होने से ही उम्मीदवार लिखित परीक्षा साक्षात्कार हेतु बुलाए जाने के हकदार नहीं हो जाते हैं। तो उम्मीदवार का चयन लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार के माध्यम से किया जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो उसके बाद देखिए लिखित परीक्षा के संबंध में, तो लिखित परीक्षा के संबंध में और अर्हताएँ हैं, तो हम जो मेन मेन बातें हैं उसको जान लेते हैं। परीक्षा का योजना, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, परीक्षा योजना परीक्षा दो चरणों में होगी। प्रथम चरण लिखित परीक्षा एवं द्वितीय चरण इंटरव्यू होने वाला है, तो इसमें दूसरा पेपर नहीं होगा। मतलब लिखित परीक्षा के बाद डायरेक्ट साक्षात्कार होगा और जो लिखित परीक्षा छः सौ का होगा और साक्षात्कार पचहत्तर अंक के होंगे। लिखित परीक्षा में देखिए वस्तुनिष्ठ प्रकार के दो प्रश्न पत्र होंगे, जैसा कि जिसमें पहला प्रश्न पत्र क्या रहेगा सामान्य अध्ययन का, और दूसरा प्रश्न पत्र रहेगा शैक्षिक प्रशासन एवं शिक्षा अधिकार का रहेगा। तो पहले प्रश्नों की संख्या, पहला पेपर में प्रश्नों की संख्या डेढ़ सौ रहेगा, ढाई घंटे की, और एक जो प्रश्न है दो अंक का होगा। इस प्रकार से कुल तीन सौ होंगे। और इसमें भी पार्ट है सामान्य अध्ययन, छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान, बुद्धिमत्ता परीक्षण। तो दोस्तों आप इसकी तैयारी रखते रहें, जारी रखें, क्योंकि छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान, यदि आप छत्तीसगढ़ में नौकरी करना चाहते हैं तो आपको छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान नॉलेज होना चाहिए। उसका देखिए शैक्षणिक प्रशासन एवं शिक्षा के अधिकार के अंतर्गत डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो भी दो अंक का होगा, और ये ढाई घंटे का इसमें भी समय रहता है। उसका साक्षात्कार आपके पचहत्तर अंक के होंगे। उम्मीदवार का चयन लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार में प्राप्त कुल अंकों के आधार पर गुणानुक्रम प्रवर्गवार किया जाएगा। तो इस प्रकार अब देखिए जो ये सिलेबस की बात करते हैं, तो सिलेबस की बात की जाए तो सामान्य अध्ययन का टॉपिक देख लीजिए, इन्हीं टॉपिक अब जब भी आप पीएससी का सिलेबस निकालेंगे तो यही टॉपिक आपको मिलेगा हर प्रकार। उसका छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान इन सभी टॉपिक से आप cgpsc का सिलेबस जाके उठाकर देखेंगे प्रीलिम्स में तो यही सब सिलेबस है, तो कहीं ना कहीं आपका इनडायरेक्ट रूप से काम आता ही रहेगा। बुद्धिमत्ता परीक्षण, गणित, गणितीय योग्यता, बुद्धिमत्ता परीक्षण, आंकड़ों का विश्लेषण। उसके देखिए शैक्षणिक, शैक्षिक प्रशासन एवं शिक्षा का अधिकार, तो शिक्षा का अधिकार, शैक्षिक प्रशासन एवं नेतृत्व, विद्यालय संगठन एवं सुधार। देखिए ये इंग्लिश में दिया हुआ है, इसी को सेम इस प्रकार से इस टॉपिक के अंतर्गत पूछे जाएंगे। ऑनलाइन जो है आपको इसके लिए आवेदन करने होते हैं। इस प्रकार यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।